आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि किसी भी मैट्रिक्स का Transpose कैसे लिया जा सकता है with the help of a calculator. Please note that कि ये टू बाई टू और थ्री बाई थ्री मैट्रिसेस का सिर्फ Transpose लिया जा सकता है कैलकुलेटर्स पे। इससे ऊपर की अगर रैंक की या डायमेंशंस की कोई मैट्रिक्स होगी तो उसका Transpose Calculator के ऊपर नहीं लिया जा सकेगा। तो हम देखते हैं दोनों टू बाई टू और थ्री बाई थ्री मैट्रिसेस के लिए। तो सबसे पहले एक एग्जांपल देख लें, ये मैंने सॉल्व की हुई है एक टू बाई टू मैट्रिक्स के लिए, जिसमें कि एक मैट्रिक्स थी जिसकी एंट्रीज हैं माइनस थ्री वन और फाइव सेवन, और इसका हम Transpose लेते हैं तो ये आ जाता है माइनस थ्री फाइव और वन सेवन। इसको अब हम सॉल्व करते हैं Calculator के ऊपर। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने इधर मोड का बटन है आपका, ये मोड का बटन दबाएंगे और इसमें सिक्स के ऊपर आ रहा है कि मैट्रिक्स मोड में आप जा सकते हैं, तो आप सिक्स प्रेस करेंगे और अब आप मैट्रिक्स मोड में आ गए। मैट्रिक्स मोड में आपके पास तीन मैट्रिसेस अवेलेबल हैं, कोई भी आप सिलेक्ट कर लें जिसमें कि आप अपना डाटा लिखना चाहते हैं। मैं सपोज कहता हूँ कि मैं मैट्रिक्स ए में लिखना है, तो उसके लिए मैं वन प्रेस कर देता हूँ। अब ये मेरे से पूछ रहा है कि इस मैट्रिक्स की डायमेंशंस क्या हैं, तो हमारी वाली जो मैट्रिक्स है इसकी डायमेंशंस है टू बाई टू, तो आप इसके लिए फाइव प्रेस करेंगे तो ये two by two matrix select हो जाएगी। अब इस मैट्रिक्स की एंट्रीज लिखनी है। एंट्रीज हम इस तरह लिखेंगे कि हर एंट्री के लिए नंबर को लिख लेंगे, उसके बाद इक्वल टू प्रेस करेंगे तो एंट्रीज रजिस्टर हो जाएगी। मसलन पहली एंट्री है माइनस थ्री, आप इक्वल दबा दें, फिर वन है, फिर इक्वल, फिर फाइव है, फिर इक्वल और फिर सेवन है, फिर इक्वल टू। इसका मतलब है कि ए मैट्रिक्स में आपने ये एंट्रीज जो है वो स्टोर कर ली हैं। अब आप एसी का बटन दबाएं और अब आपने करना है Transpose. उसका Transpose आप इस तरीके से लेंगे, आप शिफ्ट का बटन प्रेस करेंगे और आपके पास यहाँ पे आ रहा है कि फोर के ऊपर जो शिफ्ट वाली एंट्री है जो कि इधर लिखा हुआ है मैट्रिक्स लिखा हुआ है, तो इसको आप दबाएंगे तो मैट्रिक्स के ऑप्शन आ जाएंगे। आपने Transpose लेना है तो एट पे आपके पास यहाँ पर चल रहा है कि Transpose है, तो एट दबाएंगे तो Transpose आ जाएगा आपके पास। अब आपने आगे इसको बताना है कि किस मैट्रिक्स का Transpose लेना है, तो वंस अगेन शिफ्ट दबाएंगे और फोर तो आप मैट्रिसेस में आ जाएंगे। अब आपने सेलेक्ट कर लेना है कि मैट्रिसेस के ऑप्शंस में से कि मैंने मैट्रिक्स ए का Transpose लेना है, तो उसके लिए मैं दबा दूंगा थ्री, तो ये बता रहा है कि मैं Transpose ले रहा हूँ मैट्रिक्स ए का। इक्वल टू प्रेस करें तो इसका आंसर आ जाता है माइनस थ्री फाइव वन और सेवन। और यहाँ पे अगर आप देख लें तो जब हमने सॉल्व किया था तो यही हमने आंसर निकाला हुआ है माइनस थ्री फाइव वन और सेवन। अब हम देख लेते हैं एक एग्जांपल जो कि थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स के लिए होगी। तो आप मैट्रिक्स की एंट्री के लिए दोबारा से यहाँ पे मोड का बटन दबाएं, सिक्स दबाएं और अब आप सपोज हम कहते हैं कि मैं मैट्रिक्स बी में इसको स्टोर कर लेता हूँ, तो मैं टू दबाता हूँ तो अब मैट्रिक्स बी में स्टोर होंगे। और इसकी डायमेंशंस पूछ रहा है तो मैं कहता हूँ कि डायमेंशंस हैं भाई इसकी थ्री बाई थ्री की, इसके लिए मैं वन दबा दूंगा और थ्री बाई थ्री की एक मैट्रिक्स क्रिएट हो जाएगी। अब हमने मैट्रिक्स की एंट्रीज लिखनी है। मैट्रिक्स की एंट्रीज हैं वन से लेके नाइन तक, और जैसे इधर ए की एंट्रीज हैं वैसे हम लिख देते हैं मैट्रिक्स की entries one two three four five six seven eight and nine. इसके बाद अब हम दोबारा से एसी दबा देते हैं और अब हमने जैसे कि पहले किया था, सबसे पहले हमने Transpose इधर लेके आना है, तो Transpose का ऑपरेटर लाने के लिए शिफ्ट फोर दबाएंगे और इसके बाद एट पे Transpose है तो एट दबा दें। और अब आपने मैट्रिक्स सेलेक्ट करनी है तो शिफ्ट फोर दबाएं और इस दफ़ा हमने रखा था डाटा मैट्रिक्स बी में, तो फोर दबाएंगे तो मैट्रिक्स बी आ जाएगी आपके पास। इक्वल टू प्रेस करें तो ये आ जाता है one four seven first row है, सेकंड रो है two four eight, two five eight sorry, और थर्ड रो है थ्री सिक्स नाइन। तो यहाँ पे अगर आप देख लें तो जो हमने अभी सॉल्व किया था तो इसके अंदर ये देख लें कि सारी एंट्रीज जो कि हैं वो यही हैं जो कि Calculator बता रहा है। इस तरह से आप अपना जो आंसर है उसको वेरीफाई कर सकते हैं कि आपके पास कोई भी टू बाई टू या थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स दी हो, उसका आप Transpose लेते हैं, आपने वेरीफाई करना है तो आप इसको Calculator में डालें और इस तरीके से आप चेक कर लेंगे कि आपका जो Transpose आपने लिया है क्या वो सही भी आया है या नहीं आया।